हलो एवरिवन आइम पूजा राउत वेलकम टूएट 24-7 स्कूल इस वीडियो में हम जानने वाले हैं बच्चो स्टाटिस्टिक इन एकोनॉमिक्स का जो हमारे चैप्टर नंबर 6 है तैट इस मेजस ऑफ डिस परजन उससे रिलेटिज जितने भी कॉंसेप्ट है जितने भी मै बात करें अगर हम बच्चो में चैप्टर इस चैप्टर को पढ़ने से पहले मैं आपको बता दू कि बच्चो चैप्टर नूमर 5 ज़रूर पढ़ लेना जो कि हमारा सेंट्र टैंडिसी आप को कैलकुलेट करने वाला है अब आप कोगे मैं क्यों कि बच्चो statistical tool है वो हमेशा एक दूसरे के साथ associate रहते हैं तो इसलिए बचों मैं आपको recommend कर रहे हूं कि आप जो central tendency या फिर जो हमारा chapter number five है वो जरूर पढ़ ले अगर आपने पढ़ लिया तो बहुत अच्छी बात है अगर नहीं पढ़ाया तो बच्चों आप जरूर पढ़े अगर हम measure of dispersion की बात करें so measure of dispersion में अगर हम देखें तो क्या-क्या हम concept पढ़नेवाले हैं इस video में या फिर हमारे ये chapter है इसमें क्या-क्या concept है सबसे पहले हम बात करेंगे जो dispersion है उसका meaning क्या है, dispersion होता क्या है, dispersion निकालते कैसे है और dispersion का actual में क्या meaning है ये हम देखेंगे next हम देखेंगे बच्चो dispersant को measure करने के two way है पहला है absolute measurement, second है relative measurement next हम देखेंगे बच्चो absolute और relative measurement baby अब method से हम किस तरह से dispersant को measure करेंगे तो पहला method है range, second है quartile deviation दोनों अलग लग है, पहला range है, second है quartile deviation देखेंगे कि कैसे इनका absolute और relative measurement निकलेगा next हम बात करेंगे बच्चो mean deviation के बारे में की mean deviation से कैसे हम dispersion को measure करेंगे next हम देखेंगे बच्चो सबसे ज़्यादा use होने वाला standard deviation जो की worldwide में use होता है so ma'am ये वाला हम देखेंगे यहाँ पर dispersion next हम देखेंगे बच्छो लॉरेंज करो जो की एक अगर हम बात करें graphical जो measurement है dispersion का वो होता है ये चारो तो क्या है numerical dispersion को measure करता है ये graphically measure करता है बच्छो dispersion को ठीक है बच्छो start करेंगे हम हमारा जो ये वीडियो है start करेंगे तो सब से पहले हम dispersion की बात करें dispersion क्या है अगर हम dispersion की meaning बात करें so dispersion क्या कहता है dispersion is the extent to which value in our distribution differ from the average of the distribution अगर हम dispersion की बात करें बच्छो अगर हमारे पास observative data है, अगर हमारे पास value है, alorsに बच्चो, 2, 4, 6, 8, 10, 12, यह हमारे पास data है, अब मान लो, मान लो कि इसका हमने average निकाला, इसका जो average थक वो आगया 8, हमने माना है, देखो सिיר में निकाला नहीं है, हमने माना है, मान लो कि यह हमारा क्या है아verage है अब इस average से जो दूसरी values है वो कितनी differ है या वो कितनी vary करती है अगर हम 8 से देखे 2 बहुत जादा differ कर रहा है 8 से देखे 12 तो ये थोड़ा कम differ कर रहा है 8 से अगर हम 6 को देखें तो ये क्या है कम differ कर रहा है अगर हम एक observe data हमारे पास है और उस observe data से अगर हम average को calculate करते है तो उस average से जो दूसरी values है वो कितनी vary कर रही है या फिर उन में कितना यहाँ पे difference है distribution में यही क्या है बच्चो यही dispersion अब dispersion जादा भी हो सकता है यानि value के बीच का जो gap है बच्चो जादा भी हो सकता है कम भी हो सकता है सो यहाँ पे बच्चो हमारे लिए dispersion क्या हो गया dispersion is a extent to which value in a distribution differ देखो यहाँ पे जो distribution की जो value है वो differ करती है किसे जो average distribution है उससे यही क्या है बच्चो dispersion simple sober सी language है इससे उपर कुछ नहीं है next हम देखेंगे बच्चो एक example के थूख की कैसे है तीन दोस्त है राम रहीम और मारिया तीन दोस्त है तीनों दोस्त आपसे में बात कर रहे हैं और तीनों ने कहा कि हमारी जो घर की हमारे जो घर में जितने भी member रहते हैं उन सब की अगर हम salary मिलाए या फिर income मिलाए तो हम सब की जो average income है वो कितनी आएगी 15,000 आएगी जैसे राम की जो average राम के घर की जो average income है वो कितनी है 15,000 है वही रहीम की घर की भी जो average income है वो 15,000 है वही मारिया के घर की भी जो income है वो कितनी है 15,000 पर अगर हम बात करें बच्चो अगर data देखें अगर राम का data देखें सो राम की घर में फोर मेंबर है फोर की इंकम आ रही है ठीक है अब देखो राम के घर में जितने भी मेंबर है उनकी जो इंकम है और जो एवरेज है एवरेज है फिफ्टेन थाउजन तो हम देखेंगे कि जो एवरेज है उससे राम के घर के जो मेंबर की जो इंकम है वह वहले सकता हो दों यानि कि अगर हम यह राम का डेटा ले और जो अगर हम देखें तो इनके बीच का डीफरेंस आगल करने और दाज版 हेम का डीटाने रहीम का रहीम की फैमिली की दो इंकम है बच्चोन उसका एवरीज उसका तेड़ देखें अगर हम यहाँ person की family का जो पहला person है रहीम का उसकी जो income है बच्चों कितनी है 7000 है then 10,000 है then 14,000 है then 17,000 है then 20,000 है and then 22,000 है अगर हम राम की family की income के जो member income है उससे रहीम की family के member income की यहाँ पे comparison करें तो हमें पता चलेगा कि यहाँ पे हमें difference जादा देखने को मिलता है यहां पे variation जादा है average से जो दूसरे data है उन में variation जादा है वहीं अगर मारिया की बात करें मारिया की family में 1% तो कुछ भी नहीं कमा रहा दूसरों कि अगर हम बात करें तो 1% क्या कर रहा है 50,000 तक कमा रहा है तो average से 50,000 बच्चों क्या है बहुत जादा differ कर रहा है तो यहां पे हमें पता चला कि जो हमारे पास data set रहता है या observe data रहता है जो values रहती है अगर हम average calculate करें तो average से जो हमारी values हैं वो कितना differ कर रही है यही बच्चो observation क्या है हमारा dispersation है यहाँ पे dispersion कम है, यहाँ थोड़ा जादा है और यहाँ पे हमें dispersion बहुत जादा देखने को मिलता है यही बच्चो variation क्या है हमारे लिए dispersion है next हम बात करेंगे बच्चो absolute और relative measure of dispersion की absolute measure of dispersion क्या कहता है absolute measure of dispersion contain the same unit as a original data set अगर हम absolute measure of observation या absolute measure of dispersion अगर हम निकाले बच्चो तो जब हम calculate करते है absolute measurement तो बच्चो जो हमारा original data set है और जो हमारा answer आएगा वो same unit में आएगा जैसे suppose that हमने एक data set लिया, हमने kilogram में data set लिया बच्चो जैसे कोई भी किसी भी हमने data ले लिया, kilogram में लिया है जैसे 2, 4, 6, 8, 12 ये सब क्या है बच्चो किलोग्राम में अब हमने क्या करा इसका dispersion calculate किया जब हमने इसका dispersion calculate किया मान लो कि यहाँ पर हमारा answer आया है 10 तो हमारा जो answer आएगा यानि जो dispersion आएगा बच्चो वो भी किसमे होगा किलोग्राम में होगा यानि की हम क्या करेंगे जो हमारा data set रहेगा original data set रहेगा जो उसकी unit रहेगी same unit हमारे किसमे आएगी dispersion में ही आएगी ये होता है बच्चो absolute में अगर हम बात करें absolute measure of dispersion indicate the amount of variation in a set of value in a term of unit of observation absolute measure क्या करता है absolute measure of dispersion क्या करता है जो set of observation है या set of data दिया हुआ है उसमें कितना variation होता है वही बताता है हमारा कौन absolute measure में यानि हम इसको किसी और unit observation से यहाँ पे बच्चो compare नहीं कर सकते हैं जो set of data दिया हुआ है जैसे कि kilogram में जो दिया हुआ है बच्चो हमें data उसी में हम क्या देख सकते है variation देख सकते हैं इनको आपस में compare कर सकते हैं किसमें absolute measure में अगर हम relative measurement की बात करें तो relative measurement बच्चो जो set of data दिया हुआ है अगर हम उसका relative measurement निकालेंगे सो बच्चो यहाँ पे कोई भी unit of measurement में यह नहीं आएगा यानि कि इसको हम किसी और data set के साथ easily compare कर सकते हैं जैसे समझते है relative measure of this person are free from unit of the measurement of the observation जो हमें observation data दिया हुआ है जैसे हम kilogram का ही यहाँ पे example ले लेते हैं जैसे kilogram में हमें दिया हुआ है बच्चो data set 2, 4, 6, 8, 12 यह data observation हमें दिया हुआ है kilogram में अब इसका माल हो कि हमने dispersion निकाल दिया that is 8 ठीक है अब बच्चो यह 8 जो है वह एक क्या होगा बिना measurement unit का होगा हम सिर्फ क्या लिखेंगे नमबर लिखेंगे हम कोई भी यहाँ पे unit नहीं देंगे ना kilogram ना meter ना liter ना ton कुछ भी नहीं हम क्या देंगे सिर्फ number देंगे अब आप कहोगे मैम ऐसा क्यों हम ऐसा क्यों करेंगे क्यूंकि बच्चो यहाँ पे हम relative measurement निकालने और relative measurement क्या होता है बच्चो एक pure number होता है हम जब relative measurement निकालने से हम किसी भी डेटा सेट से suppose that हमने kilogram का relative measurement निकाला अगर हमारे पास meter का data दिया हुआ kilogram से meter differ करता है meter का data दिया हुआ है so easily उसके साथ compare कर सकते हैं अगर हमारे पास ton का data दिया हुआ so easily उसको compare कर सकते हैं अब हमें भी पता है kilogram की unit से अलग है meter का unit से अलग होगा ton की unit से अलग होगी So, इन सब को आपस में compare करने के लिए हम यहाँ पे क्या करते है? एक pure number लेते हैं ऐसा number जिसमें कोई unit of measurement नहीं है अब जब unit of measurement नहीं है, तो हम easily क्या कर सकते है? एक data of observation को easily, जो दूषरी data of observation है जो दूषरी unit के data of observation है उनसे easily हम यहाँ पे compare कर सकते हैं तो मैं अगर हम बात करें, relative measure of something, not as coefficient of this person as a coefficient, means a pure number, means a pure number that is independent of the unit of measurement, यानि ऐसा unit of number, देखो coefficient मतलब क्या होता है, pure number, जो की बच्छो यहां क्या होगा, यहां पे independent होगा, किस से unit of measurements है, यानि कोई भी यह जो हमारा number आएगा, बच्छो इस पे कोई भी unit of measurement नहीं आएगा, सिर्फ क्या आएगा, number आएगा, हम यहां पे kg, time, values, कुछ भी नहीं लिखेंगे, यह सिर्फ हमारा number होगा, बच्छो absolute measure और relative measurement हमने जाना, next हम बात कर लेते, बच्छो measure of dispersion में हमने यहां पे देख लिया, absolute measures को और बच्छो relative measure को, अब इनकी types भी हैं, जैसे हमने methods की बात की थी, सबसे पहली हमनारी slide थी बच्छो, जिसमें अगर हम बात करें, देखो, absolute measure और relative measure, दोनों में ही क्या हमें देखने को मिलता है, यहां पे बच्छो method होंगे, एक जैसे होंगे, बस उनको relatively कैसे निकालना है, और absolutely कैसे निकालना है, अगर हम absolute measure की बात करें, तो हमें range पता चलेगा, range हम absolute और relative दोनों तरीके से निकाल सकते हैं, नेक्स्ट हम देखें, बच्छो, quartile deviation, quartile भी हम यहां पे absolute और relative दोनों ही तरह से निकाल सकते हैं, mean जो है deviation वो भी हम absolute और relative दोनों साइट से निकाल सकते हैं, standard deviation इसको भी हम absolute और relative measurement दोनों ही तरह से निकाल सकते हैं, देखो अगर हमें absolute measure निकालना है छो में अगर हमें बच्चो relative measurement निकालना है तो हमें क्या लिखना है Coffee of variance लिख सकते हैं ठीक है या फिर हम coefficient of range हैSarah υट को俺 देवेशन लिख सकते अभक है Coefficient of mean deviation छिख सकते हैं ठीक है को अब coefficient of variance किसका है बच्छो इसका है, standard deviation का है, ठीक है, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ, range का हमारा coefficient of range, coefficient of range, ठीक है, coefficient of variance, या फिर हम variance भी कह सकते हैं, ठीक है, coefficient of variance किसका है, यहाँ पे standard deviation का standard deviation बहुत important है बच्छो इसको हम easily पढ़ेंगे वैसे मैं आपको बता दू बच्छो standard deviation पे already two videos है एक नहीं है two videos है आप बच्छो उसको जरूर देखो थोड़ा deeply knowledge मिलेगा आपको आगे हम देखते हैं बच्छो अगर हम बात करें range की so range सबसे easily अच्छा मैं एक बता दू इसमें यहाँ पे अगर हम बात करना है so range और जो quartile deviation है ना बच्छो इसमें हमें average calculate करने की जरूरत नहीं है इसमें हमें जो data of observation दिया हुआ है उस data of observation से ही एक value दूसरे value से कितनी differ है यह दोनों हम इसमें देखते हैं यानि जो हमें within data में ही variation देखना है बिना average के तो हम इन दोनों से देखते हैं ठीक है range और quarter deviation mean deviation और standard deviation से हम proper average निकालते हैं और उसके बाद में हम average से जो दूसरी value जो observe data की दूसरी value है बच्छो उसको हम यहाँ पे उसके साथ variation देखते है तो सबसे पहले अगर हम बात करें range जो है range का जो हमारा absolute measurement है बच्छो उसको कैसे calculate करते है range is a difference between the largest and the smallest value of the distribution कोई भी distribution दिया हुआ है बच्छो कोई भी distribution दिया हुआ है उस distribution की जो सबसे largest value है और जब से smallest जो value है इन दोनों के बीच का जो difference है बच्छो वही क्या है हमारे लिए वही हमारे लिए range है so range को calculate कैसे करते हैं यह हमारा range के calculate करने का formula है अब बच्छो हमने absolute measurement निकाला था अब relative measurement निकाल लेते हैं so relative measurement कैसे निकलेगा को हमारा relative measurement कैसे लिकलेगा मैंने क्या कर रिलेटिव measurement को हम कैसे बताते हैं coefficient से बताते हैं so मैं coefficient of range हमारा कैसे निकला है L minus S upon L plus S इस तरह से हम क्या निकाल सकते हैं coefficient of range निकाल सकते हैं अब बच्छो एक question कर लेते हैं चलो इस से related question हमें दिया हुआ है following value 20, 30, 40, 50 and 200 calculate करना है range हमें absolute measurement और मैं relative measurement दोनों ही calculate करना है ठीक है absolute measurement यहां कर लेते हैं हमारा range का formula क्या है बच्छो हमारा range का formula है मैं L minus S यानि जो largest value इसमें से हमें smallest value को minus करना है ठीक है अब बच्छो इसमें देखेंगे largest value कौन सी है मैं 200 हमारी largest value है smallest value कौन सी है 20 है so easy है 200 minus 20 क्या रहे गया 180 रहे गया ठीक है यह हमारा क्या हो गया absolute measurement निकल गया अब same relative measurement भी निकाल लेते हैं relative measurement निकाल लेते हैं तो relative measurement को हम क्या कहते हैं coefficient of range कहते है formula है हमारा L minus S अचा एक सेकीन थोड़ा सा इधर लिखते है coefficient of range so हमारा formula है L minus S upon में L plus S यही formula है एक बार चेक कर लेते हैं ठीक है यही formula है हमारा L minus S upon में L plus S ठीक है मैं अब मैं अगर हम बात करें सो मेरा हमारा L क्या है 200 है so यहाँ पर लिख लेते हैं 200 minus 20 upon 200 plus 20 इसको easy way में कर लेते हैं so यहाँ पर आ जाएगा 180 upon यहाँ पर आ जाएगा बच्चो कितना 220 दोनों को divide कर दो आपस में 180 को divide कर दो 220 से आपका जो भी आंसर आएगा वो क्या हो जाएगा बच्चो coefficient of range हो जाएगा कर लोगे ना easy है next हम देखते हैं बच्चो हमने क्या देख लिया हमने range के बारे में देख लिया range बच्चो क्या है सबसे easiest सबसे understanding वाला हमारा method है बहुत ही simple method है so अगर हम range की बात करें advantage देखते है range के कि कौन-कौन से advantage है range is a understood and used frequently because it is a simple simplicity यह बहुत simple है और इसको easily हम क्या कर सकते हैं समझ सकते हैं example अगर हम बात करें हम बच्चो रोज टीवी पे या फिर आप newspaper में देखते होके कि जो हमारा जो जो फ्रकास्ट होता है बच्चो जैसे temperature का फॉरकास्ट या जो 여기서 forecast होता है उसके बारे में बताते है तो वह maximum और जो minimum temperature है उसके बारे में बताता है बच्चो maximum and minimum temperature जो है वो क्या है एक तरह से हमारा range है day to day life में use होते हैं सारी ही statistical tool बस हमें देखने की जरूरत है so यहां पर हमें example देखने को मिलता है कहां जो temperature होता है उसका minimum और जो maximum जो होता है बच्चो temperature वो किसका example है हमारे range का example है अगर हम बच्चो limitation की बात करें तो इसके limitation क्या है range is unduly affected by extreme value range बच्चों किसे effect होता है अगर बच्चो suppose that देखो range के हम क्या लेते हैं दो extreme value लेते हैं एक सबसे कम जो smallest value लेते हैं एक सबसे जो largest value है वो लेते हैं अगर बच्चों इन दोनों value में change होगा तब हमारे range में change होगा और अगर इं दोनों value में change नहीं होता है और बीच की कोई भी value में change हो जाता है तो बच्चो यहां पे उससे कोई फरक नहीं पड़ता, तो बच्चो यहां पे क्या है, यहां पे unduly affected होता है, range क्या होता है, जो extreme value होता है, उससे क्या होता है, unduly affected होता है, next हम देखेंगे, it is not based on all value, जो range होता है बच्चो वो सारी value पे based नहीं करता है, as long as the minimum and maximum values remain altered, any change of other value does not affect range, अगर हम बात करें, minimum value और जो maximum value, यानि smallest value और हमारा जो largest value है, इसमें अगर change हुआ, तभी हमारा range change होगा, बीच में अगर कोई भी value change हुए, उससे range पे कोई फरक नहीं पड़ता, यानि यह जो है, सारी value को value पे based नहीं, यानि यह सारी value को represent नहीं करता है, यह इसकी क्या हो जब shares की value जो opening में जो रहती है, और day के ending में जो रहती है, उसका भी example आपको range में दिख जाता है, ठीके बच्चों, next तब देखेंगे, it cannot be calculate for open ended frequency distribution, जो बच्चों open ended frequency distribution होते हैं, open ended frequency distribution कैसे होगे, 10 to 15, 16 to 20, 21 to 25, यह जो हमारा frequency distribution होता है न बच्चों, यह जो class होती है, यह open ended और इस open ended class में range का use नहीं होता है, ठीके बच्चों, यहाँ पर हमने range के बारे में समझा, range के advantage देखें, इसके examples देखें, उसी के side हमने देखा, इसके limitation कौन कौन सी, बच्चों हमने range के बारे में देखा, जो कि हमारा standard deviation का एक पहला method है, next हम बात करते हैं, बच्चों, quartile deviation की अच्छा, quartile deviation है थोड़ा-thोड़ा similar है हमारे mean deviation, sorry, means है, mean जो हमारा average है बच्चों, जिसमें हम क्या करते थे, average निकालते थे, middle value निकलती थी, पूरा जो observation है, उसका जो 50% है, यानि जो middle value, एकदम middle value, वो निकलती थी बच्चों किसमें हमारे median में, अगर हम quartile deviation की बात करें, सो बच्चों, इसमें क्या होता है, इसमें जो हमारा observation data है, उसको four part में divide किया है, median में तो क्या हो रहा था, हम क्या कर रहे थे, two parts में data को divide कर रहे थे, यानि 50% निकालके हम two parts में data को divide कर रहे थे, quartile deviation बच्चों, four part में हमारा data divide होगा, सो अगर quartile deviation की बात करें, सो quartile deviation का हमार बच्चो absolute measure कैसे निकलेगा तो यह निकलता है बच्चो Q3-Q1 upon 2 ठीक है Q3 हमारा 25% है Q1 हमारा 75% है और इसको डिवाइड कर देंगे बच्चो 2 से तो यह हमारा क्या हो गया यहां पर absolute measurement निकल गया अगर हम relative measure की बात करें तो coefficient of हमारा coefficient of quotile deviation या QD क्या होगा Q3-Q1 upon Q3-Q1 और बच्चो यहां पर भी धियान रखना हम कोई average नहीं निकाल नहीं यहां पर क्या हो रहा है जो data दिया हुआ है observe data उसी में बच्चो हम क्या करें एक value से दूसरी value को differ कर रहे है ठीक है बच्चो अब इससे related question कर लेते हमारे पास question है calculate range and quotile of the following observation ठीक है यहां पर हमने observation दिया हुआ है बच्चो इससे हमें क्या निकालना है हमें रेंज वैसे रेंज हम निकालेंगे नहीं रेंज आप निकाल लेना हमें quotile deviation निकालना है ठीक है range आप easily निकाल सकते हो मुझे पता है L-S करोगे तो हमारा range निकल जाएगा निकालना है बच्चो हमें quotile deviation quotile deviation कैसे निकलता है अगर हम absolute measure की बात करें अगर हम absolute measurement की या absolute measure की बात करें सो मैम कैसे निकलेगा simple है मैम यहाँ पर यह हमारा qd का formula q3-q1 upon me 2 ठीक है यह हमारा क्या है quotile deviation का formula है अब बच्चो यहां पर quotile deviation निकालना है q3-q1 निकालना है तो मैम पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा q3 निकालना पड़ेगा So, यहाँ पर पहले हमें Q3 निकालना है ठीक है, अब बच्चो Q3 कैसे निकलता है सबसे पहले अगर हम बात करें So, Q3 निकालने का फॉर्मला क्या है बच्चो हमारा 3 N N प्लस 1 अपॉन में हमारा यहाँ पर आजाएगा N N प्लस 1 अपॉन में N ठीक है बच्चो यह हमारा क्या है Q3 निकालने का फॉर्मला है अच्छा सॉरी, एक सेकिन, एक सेकिन, एक सेकिन थोड़ा सा मिस्टेक हो गया थोड़ा सा मिस्टेक हो गया यहाँ पर आएगा 4 यहाँ पर क्या आएगा 4 यह हमारा Q3 निकालने का फॉर्मला है 11 प्लस 1 अपॉन में 4, अब क्या करना है, 11 प्लस 1 को add करलो 12 हो गया, 12 को multiply कर दो 3 से और divide कर दो बच्चो 4 से, जब हम यह करेंगे जब हम यह करेंगे तो हमारे पास क्या आजाएगा बच्छों यहां पर आजाएगी 9th value कौन सी value आएगी 9th value कर लेना बच्छों यहां पर आजाएगा 36 आएगा 36 को आप 4 से divide कर दो ठीक है जब 36 को 4 से divide करेंगे तो क्या आजाएगा 9th value अब बच्छों जो हमारे पास observe data है, इसमें हमें ninth value देखनी है, so ninth value क्या होगी, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, अच्छा एक चीज ध्यान रखना, हमारा जो ये data of observation है बच्छो, एक क्या दिया हुआ है, एक series में दिया हुआ है, याने कि छोटे से बड़ी होती हुई, यहाँ पे क्या है, series है, अगर बच्छो, आपको series उल्टी-फुल्टी दिख रही है, याने कि कोई बड़ी value आगे है, कोई छोटी value पीछे है, तो उनको एकदम सही series में हमें क्या करना है, पहरे, arrange करना है, then हमें यहाँ पे क्या करना है, हमें quartile deviation, mean deviation, वैसे बच्छो, यहाँ पे हमारा क्या होगा, 9th value 51, यह हमने Q3 में calculate किया, Q1 में calculate कर लेते हैं, तो हमारा Q1 क्या हो जाएगा, बच्छो, हमारा Q1 का formula है, N plus 1 upon में 4, यह हमारा Q1 का formula है, अब बच्छो, यहाँ पे calculate करते हैं, इसको हम N plus 1 upon में 4, ठीक है, यह जो हमें data दिया है, पहले मैं बता देते हूँ, यह जो हमें data दिया है, एक individual series का दिया है, अगर हम continue series की बात करते हैं, बच्छो, जहाँ पे frequency distribution होता है, उसका हमें, जैसे formula तो यही है, हम इसी तरह से हम अपना quartile deviation निकालेंगे, बस हमें क्या करना है, हमें बच्छो 이हाँ पे, किस way में निकालना है, जैसे कि हमारा जो quartile deviation, जैसे medium जो था, बच्छो, medium को निकालने का continue frequency में, किस तरह से निकालते थे, एक पूरा हमारा formula था, उसको हम apply करके, यहाँ पे median निकालते थे वैसे हमें quarter deviation भी निकालते है ठीक है अब बच्चों यहाँ पे हम कैसे calculate करेंगे 11 plus 1 upon में 4 तो मैम यहाँ पे कितना आएगा 12 को upon कर दो 4 से तो यहाँ पे कितना आएगा 3 ठीक है क्या आएगी 3rd value अब बच्चों हमारी जो 3rd value है वो क्या है 3rd value है मैम हमारी यहाँ पे देख लो 1 2 3 3rd value कितनी है 29 क्या हो गए 29 तो मैम हमारे पास Q1 भी आ गया है और Q3 भी आ गया अब क्या करना अब यहाँ पे apply कर लो ठीक है मैम यहाँ पे Q3 कितना है 51 upon में 29 upon में क्या करना है हमें 2 करना है अब करो इसको सॉल 51 अपन में 29 अपन में क्या करना है हमें 2 करना है तो जब हम इसको सॉल करेंगे तो बच्चों हमारे पास यहाँ पर क्या आ जाएगा यहाँ पर आ जाएगा बच्छो 11 और यह 11 ही क्या है हमारे लिए यह 11 ही बच्छो हमारे लिए क्या है quartile deviation है absolute measurement है यह अब बच्छो relative measurement भी निकाल लेते हैं क्या निकालते है relative measurement यह यू है ठीक है relative measurement कैसे निकलेगा coefficient of coefficient of qd quartile deviation कैसे निकलेगा simple सा है q3 minus q1 upon में q3 plus q1 ठीक है अब मैं हमारे पास q3 कितना था यह था 51 यहीं पर लिख देती हूं 51 upon में 29 upon में हम क्या करेंगे 51 plus में 29 पहले हमें 51 से 29 को इसको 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 इसमें प्लस करके इससे डिवाइट कर देना आपके पास बच्छों relative measurement आ जाएगा सुपचों कॉटाइल डेवेशन कैसे निकलता है डेटा का यह हमने देखा यह हमारे पास individual series है अगर हमारे पास continue series है method यही है बस हमें क्या करना है बच्छों उस situation में हमें जैसे हम median calculate करते थे ऐसे CF निकालके वैसे हमें यहाँ पे Q3 और Q1 भी calculate करना है ठीक है next हम बात करते हैं बच्छो mean deviation के बारे में अब बच्छों जो average निकालके जो हम dispersant calculate करते हैं यानि variation देख रहे हैं observe data में वो method आ गया है mean deviation और standard deviation अगर mean deviation की बात करें बच्छों mean deviation क्या करता है इग्नोर करता है बच्छों sign को अगर हम जब mean deviation calculate करते हैं तो जो भी sign है जैसे plus है minus है तो हम sign को ignore करेंगे हमा जो values के बीच में जो variation है बच्छों वो हमारे लिए क्या होगा positive होगा next हम देखते हैं बच्छों अगर हमें mean deviation calculate करना है तो मैं method क्या है direct method है या individual series के लिए हम क्या करेंगे मैं यह वाला formula apply करेंगे md sigma modular d modular d यानि यहाँ पर क्या है बच्छों deviation है अगर हम continue distribution या continue frequency distribution है हमारे पास so ma'am हम कैसे md को calculate करेंगे sigma f क्योंकि बच्छों frequency distribution आ जाएगा so sigma f modular d upon में sigma f से हम क्या करेंगे यहाँ पर mean deviation को calculate करेंगे कैसे करेंगे हम देख लेते हैं बच्छों यहाँ पर अगर हम बात करें for mean deviation it is a coefficient of mean deviation अगर हम बच्छो coefficient of mean deviation को calculate करेंगे तो कैसे करेंगे अच्छा एक और चीज़ यहाँ पर मैं आपको बता दू mean deviation बच्छो two types से calculate हो सकता है कौन कौन सा एक तो बच्चो अर्थमेटिक मीन से कैलकुलेट हो सकता है एक हो सकता है बच्चो मीडियन से अब बच्चो चाहे हम अर्थमेटिक मीन से कैलकुलेट करें तो भी यही फॉर्मला है अगर हम मीडियन से कैलकुलेट करें median आ जाएगा ठीक है हमें नीचे छोटा सा लिखना है median और हमारा formula यही होगा sigma modular d upon में क्या होगा n यही हमारा formula है same continue distribution में भी यही होगा यहाँ पर arithmetic mean या फिर क्या आ जाएगा median आ जाएगा formula same रहेगा ठीक है अब बच्छो अगर हमें coefficient निकालना है यह हमारा absolute measurement है अगर हमें coefficient निकालना है याने हमें relative measurement निकालना है तो हम कैसे निकालनेंगे coefficient of mean deviation अगर हमें coefficient of mean deviation निकालना है अगर हमने mean deviation निकालना है बच्छो अर्थमेटिक mean से तो हम क्या करेंगे जो हमने mean deviation निकालना है mean से उसको हम divide कर देंगे बच्चों किससे arithmetic mean से यह वाला जो हमारा symbol है ना arithmetic mean का है भूलना मत नेक्स्ट हम बात करेंगे अगर हम coefficient of median deviation निकालेंगे कोफिशन्ट of median deviation या फिर coefficient of mean deviation अगर हम median से निकालेंगे सो मैम हमारा formula क्या है जो mean deviation हमने calculate किया है उसको हम divide कर देंगे बच्चों मीडियन से पर यह जो मीडियन से कैलकुलेट होना चाहिए जिस हम अगर जिस भी स्टैटिस्टिकल टूल से एवरेज को कैलकुलेट करेंगे उसी एवरेज को हम क्या करेंगे यहां पर डिवाइट करेंगे यहां हमने अर्थमेटिक मीन से कैलकुलेट कि क्या तो डिवाइट किसे करेंगे मीडियन से डिवाइट करेंगे नेक्स्ट हम बच्चों देख लेते हैं अब एक कोश्चन तो हमारे पास वेल्यूस दी हुए बच्चों 24789 इसका हमें क्या निकालना है बच्चों मीन डेवियेशन निकालना अब बच्चों हमें यहाँ पर एक्स की वेल्यूस दी हुए बच्चों that is 24789 ठीक है मैं अब हमें क्या निकालना है हमें निकालना है बच्चों यहाँ पर क्या डेवियेशन निकालना है सो डेवियेशन कैसे निकलेगा यहाँ यहाँ यह हमारा क्या है बच्चों सिग्मा एक्स है याद रखना है इन सब क total है sigma x 30 बचो अगर हमें निकालना है क्या arithmetic mean कैसे निकालते हैं sigma x upon में n करना होता है sigma x upon में क्या करते है n करते है अब बचो sigma x कितना है sigma x 30 so ma'am 30 n कितना है n कितना है n कितना है so 12345 number of observation कितना है बच्छो 5 है ठीक है 30 को 5 से divide कर दो 30 को 5 से divide करेंगे तो बच्छो कितना आ जाएगा 6 आ जाएगा ठीक है सो 6 हमारा क्या हो गया मैं यहां पे हम देखेंगे 6 हमारा क्या है arithmetic mean है अब बच्छो यह कैसे निकलेगा modular d कैसे निकलेगा सो simple सा मैं x minus x bar कर दो क्या करना है x minus x bar कर दो तो कर दो six तू में से six को minus करो two में से six को minus करेंगे तो four आएगा minus का four आप करोगे minus का four आएगा पर हमने सबसे पहली जो बात थी मैंने क्या कर außer थी कोई कि साइन हो वो हमें ignore करना है positive हैं therapeutic positive लेना है negative है तो भी क्या लेना है बच्चो positive लेना है ठीक है 4 में से 6 को minus करो कितना आएगा minus का 2 आएगा वैसे पर हम क्या लिखेंगे मैं यहाँ पर यहाँ पे हमारा 2 आ जाएगा यहाँ पे प्लस का 1 यहाँ पे क्या आएगा बच्चो प्लस का 2 और यहाँ पे क्या आएगा प्लस का 3 यह हमारे पास values आ जाएंगी अब बच्चो क्या करना है इन सब को add कर लो मैं जब हम इन सब को add करेंगे तो हमारे पास values कितनी आजाएगी बच्चो 12 आजाएगी कितनी आजाएगी 12 आजाएगी अब हमें क्या करना है हमें यह formula लगाना है कौन सा formula यह वाला sigma modular d upon me and arithmetic mean के लिए ठीक है तो अगर हमें देखना है जो हमारा यहाँ पर बच्चो कैसे निकलेगा हमारा mean deviation ठीक है एक सेकेंड हाँ so हमारा यहाँ पर mean deviation of arithmetic mean formula क्या है sigma modular d upon me sigma modular d क्या है बच्चो यह हमारा sigma modular d है sigma modular d है ठीक है यह कितना है 12 है so ma'am यहाँ पर हम लिख देते हैं so ma'am 12 upon me n कितना है n n n अभी निकाला है 5 है हमारा number of observation कितना है बच्चो 5 है कर लो divide 12 को 5 से divide करो 12 को जब 5 से divide करेंगे तो हमारे पास क्या आजाएगा बच्चो 2.4 आजाएगा हमने बच्चो mean deviation calculate किया है किस से arithmetic mean से अब बच्चो बारी किस की है median की है median कैसे निकालते है median निकालना आना चाहिए बच्चो आपको कैसे निकालते है हम median so ma'am अगर हमे median निकालना है so हम कैसे निकालते है n प्लस 1 upon me 2 यही हमारा formula है मीडिया निकालने का हमारे individual series में, so ma'am, यहाँ पर n कितना है, n ma'am, हमारे पास हमने निकाला है, कितना है, 5 plus 1, upon में कितना आ जाएगा, बच्चो, 2 आ जाएगा, 5 plus 1 करो, 6, 6 को upon करो, यहाँ पर किस से, यहाँ पर हम upon करेंगे, बच्चो, एक से, यहाँ पर हम क्या करेंगे, 6 plus 1, sorry, 5 plus 1, 6, 6 को हम डिवाइड कर देंगे, 2 से, so ma'am, यहाँ पर क्या आ जाएगा, 3 आ जाएगा, ठीक है, क्या आ जाएगा, 3 आ जाएगा, यहानि हमारी 3rd value, 3rd value, 3rd value, 3rd value, 3rd हमारा, जो observation है, बच्चो, उसमें 3rd value क्या है, 7 है, क्या है, 7 है, अब जब 7 है, सो यहाँ पर हमें, एक और बनाना पड़ेगा, एक सेकिंड हाँ, इसको, थोड़ा सा इसे करती हूँ, यह इसको थोड़ा सा इदर लिख लेती हूँ, उनमें N, ठीक है, अब बच्चो, यहाँ पर हमारा, इसका modular अलग आएगा, ठीक है, अब बच्चो, क्या हो गया, 3rd value हमारी, कितनी है, 7 है, कितनी है, 7 है, अब बच्चो, यहाँ पर हमारा, यहाँ पर कैसे calculate करेंगे, simple सा है, X minus median को minus करेंगे, ठीक है, मैं, median को क्या करेंगे, minus करेंगे, so मैं, हमारा median कितना है, 7 है, चल्कुलेट किए 7 में से 3 मैं मैं-स event hoş तो कितना आएगा चालय हम इसको फाइव प्लसवी ब्लस नए टीन करेंगन का इसको इसको 5 प्लस3 8 8Ploss 9로 9ル Lisa क्या क्या अब बच्चो क्या करना है अब हमें मीं डवेशन में क्लीएशन कैलकुलेट करना है Mgcalculate करना है किस से हमारा मीडियन से अब बच्चों से жив फॉर्मला फॉर्मला चाहिंच नहीं हुगा हमारा सिग्मा मॉडूलर्ड ऑपान में ऐ अब कितना है modular D, modular D, कितना है हमारा, 11 है, कितना है, 11 है, 11 upon में N कितना है, 5 है, कर दो divide, 11 को 5 से divide करोगे, कितना आएगा यहाँ पे, यहाँ पे आजाएगा बच्चो 2.2, कितना आएगा 2.2, सो मैं, यहाँ पे हमने mean deviation कैसे निकालते हैं, calculate करते हैं, यह हमने देखा, अब बच्चो, arithmetic mean, अच्छा, इसका अगर हम बात करें, कि मैं, यहाँ पे हमारा coefficient कैसे निकलेगा, यह भी तो बात होती है, सो coefficient को कहां adjust किया जाए, यहाँ पे हमारे पास जगा नहीं है, एक बार थोड़ा सा adjust करके देखते हैं, हमारे पास answer तो आई गया है, इसको यहाँ पे थोड़ा adjust करके देखते हैं, coefficient भी तो calculate करना है, भी, सो हमारा यहाँ पे answer आया था, हमारा 2.4 आया था है ना, then हम यहाँ पे md calculate करेंगे, median से, सो हमारा formula सेम है, sigma modular d upon n, सो मैं यहाँ पे आ गया, 11 upon 5, सो हमारा यहाँ पे आया 2.2, अब बचो हमेशा ध्यान रखना, हमेशा जब भी आप calculate करो, अगर आप mean deviation calculate कर रहे हो, चाहे वो arithmetic mean से हो और median से हो, तो arithmetic mean जो होगा, वो हमेशा median से जब आएगा, यानि इन दोनों में अगर हम देखें, सो हमेशा mean deviation जब आता है, sorry, mean deviation में, arithmetic mean से अगर हम calculate करते हैं, अगर हम जब जब आएगा, देखो यहाँ पर भी, जो हमारा है, mean deviation से कर रहा है, arithmetic mean से कर रहा है, तो 2.4 आया है, और median से कर रहा है, तो हमारा 2.2 आया, अब बचो coefficient निकाल लेते हैं, coefficient of md, ठीक है, mean deviation, formula क्या है, अगर हम इसका निकालेंगे, तो हमारा formula है, md, जो कि हमने, arithmetic mean से निकाला है, और उसको हम क्या करेंगे, arithmetic mean से divide कर देंगे, ठीक है, मैं हम कर दो, 2.4 आया है, यहाँ पर, 2.4 आया था, और इसका जो, हमने क्या निकाला है, बच्चो, mean निकाला था, mean कहा है, यह रहा है, sorry, हमारा arithmetic mean निकाला था, कितना है, 6 है, 2.4 को 6 से divide कर दो, ठीक है, सेम, हमें इसमें भी करना है, coefficient, coefficient of md, कौन सा वाला, median वाला, ठीक है, सो यहाँ पर, बच्चो, md जो हमने निकाला है, median से, उसको हम divide करेंगे, किस से, median से, सो बच्चो, सेम है, 2.2, 2.2 को हम divide कर देंगे, किस से, यहाँ पर हमने median निकाला है, कितना है, 7 है, ठीक है, 2.2 को क्या करेंगे, हम 7 से divide कर देंगे, और जो भी answer आए, आंसर आप निकाल लेना बच्चो जो भी आंसर आएगा वो हमारा क्या हो गया coefficient of mean deviation हो जाएगा so mean deviation अगर हमें पास individual series दी हुई है तो कैसे calculate करना है हमने देख लिया अब बच्चो बात कर लेते हैं कि अगर हमें mean deviation continuous distribution का दिया हुए तो हम कैसे निकालेंगे सो बच्चो already क्योंकि हमारे पास time कम है सो मैं हमने क्या करा already जो हमेरे पास observe data है देखो यहां पर बच्चो continue series में क्या होता है यहां पर हमारे पास class interval दिया हुए सो हमें class interval दिया हुए 10 to 20, 22 to 30, 32 to 50, 52 to 70 और 72 to 80 frequency distribution दिया हुए यह हमारा frequency है 5, 10, 16, 8, 3 और 40 अब बच्चो हम क्या निकालेंगे अगर हमें दोनों ही वे में निकालना है ठीक है अगर हम दोनों ही वे में निकालेंगे तो हमारा पहला तो क्या होगा पहले तो हम क्या निकालेंगे, आर्थमेटिक मीन से निकालेंगे, ठीक है, यह जो CF का कॉलम है बच्चों, मैंने आपके लिए छोड़ा है, आपको मीडियन से निकाल के कैलकुलेट करना है, अगर हम MP की बात करें, याने कि अगर हम मिडल वैल्यू की बात करें, मिडल पॉइ कर दो 2 से, 10 प्लस 20, डिवाइड कर दो किसे 2 से, तो कितना आएगा, 15 आएगा, सेम, इन दोनों को एड करो और डिवाइड कर दो 2 से, यहां पर कितना है 25, then 40, then 60, then 75, यह हमारा मिडल पॉइंट निकल गया, अब बच्चों, D कैसे निकला, डेविएशन कैसे निकला, या डि बच्चों, is a x हो गया, ठीक है, अब इसको हमने f से multiply कर दिया, जब हमने इन इन दोनों value को आपस में multiply किया, और जो भी उनका sum आया है, वो क्या हो गया, हमारा sigma fx, जब हम multiply करेंगे, तो हमारा sigma fx कितना आएगा, बच्चों, 16, 40 आएगा, उसको हमें divide करना है, किसे n से, n ह हमारा क्या है, बच्चों, यहां पर 40 है, इनको add कर लो, तो कितना आएगा, 40 आएगा, आप कहोगे, कि मैं 16, 40 कैसा आया, फिर से मैं बता देती हूँ, इन दोनों को आपस में multiply करना है, इन दोनों को आपस में multiply करना है, एक अलग से column बनेगा, यहां पे, इन दोनों को आपस अब बच्चों, modulate D कैसे निकालना है, simple है, x minus x bar करना है, ठीक है, x minus क्या करेंगे, x bar करेंगे, so मैं, जो x की value है, 15 में से हम 40.5 को minus करेंगे, तो हमारे पास क्या आजाएगा, 25.5 आजाएगा, वैसी 25 में से हम 40.5 को minus करेंगे, so आजगा हमारा 15.5, same ऐसे 40 में से हम क्या करें करेंगे, then आजाएगा हमारा 15.5, sorry, 0.5, then 60 में से हम क्या करेंगे, 40.5 को minus करेंगे, then आजाएगा हमारा 19.5, same as a T, हम क्या करेंगे, 75 में से हम इसको 40.5 को minus करेंगे, दो आजाएगा, यहाँ पर 34.5, ठीक है, यह हमारे पास आगया, अब क्या लास्ट बचा है, अब जो f है बच्चों, जो हमारे frequency है, उसको इस value से multiply कर दो, जब हम इस value से multiply कर देंगे, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, fd, f modular d आ जाएगा, so हमारा f modular d आने, 127.5 आ गया, 124.5 आ गया, 8 आ गया, 156 आ गया, और 103 आ अपस में multiply करके देखना, 5 को 25.5 से multiply करना, 8 को 15.5 से multiply करना, 3 को 34.5 स multiply करना, ये जब आ जाए, तो इनका sum कर लो, इनका sum कर लो, जब हम इनका sum करेंगे, तो क्या values आएगी, 5,9, 5,19 आएगी, ये क्या है, हमारा sigma f modular d, क्या है, ये हमारा sigma f modular d है, बच्चों, ठीक है, अब बच्चों क्या करना है, अब मैं simple सा है, अब तो हमें formula यहाँ पे लगा क्या है, md, हमारा arithmetic mean का sigma f modular d upon में n करना है, अब बच्चों, sigma f modular d कितना है, 5,19 है, कितना है, बच्चों, 5,19 है, n कितना है, अभी निकाला है, 40 है, ये हमारा n है, ठीक है, n है, हमारा 40, कर दो solve, जब हम इसको solve करेंगे, तो क्या values आएगी, यहाँ पे, जब हम इसको solve करेंगे तो हमारा आजाएगा, यहाँ पे, 12.275, ठीक है, सॉरी, हमारा यहाँ पे आएगा, 975, 975, यह हमारा absolute measurement है, relative measurement अगर हमें निकालना है, तो हमारा क्या होगा, coefficient of md, कैसे निकालेंगे, यह हमारा arithmetic mean का है, ठीक है, formula है हमारा, md, arithmetic mean का, upon में, arithmetic mean, ठीक है, मैं, अब निकाल लो, सो बच्चों, यहाँ पे हमारा आजाएगा, 12.975, upon में, arithmetic mean कितना निकला है, 40.5, तो यहाँ लिख दो, 40.5 हमारा क्या हो जाएगा, इनको solve करेंगे ना, जब बच्चों, तो हमारा क्या आजाएगा, mean deviation आजाए calculate किया, median से आप कैसे calculate करोगे, median से calculate करना easy है, आप n प्लस 2 करना, बच्चों, सबसे फ़हले median calculate करने के लिए, so n प्लस 2, यानि 40, upon में 2 करोगे, तो कितना आजाएगा, 20 आजाएगा, 20 की जो हमारी CF होगी, 20 की हमारी, 20 से उपर की, जो CF होगी, यानि यह, यह हमारा क्या हो ज हमारे पास median के value आजाएगी, so हम easily यह जो formula है, वो लगा लेंगे, so मैं हमारे पास क्या आजाएगा, हमारे पास median से, sorry, median से mean deviation आजाएगा, ठीके बच्चों, अब next, अगर हम median के बारे में बात करे, so median deviation is based on all value, जो हमारा, sorry, mean deviation है, वो क्या होता है, बच्चों, सारी values पे based होत affected, अगर किसी पे value में change हुआ है, so वो effect डालता है, हमारे mean deviation में, mean deviation is the least when calculation from median, हमारा जो mean deviation अगर हम calculate करते हैं, median से, तो वो क्या होता है, कम होता है, वहीं बच्चों higher होता है, कब जब हम mean से, arithmetic mean से calculate करते हैं, तो वो higher होता है, it ignored the sign of deviation and cannot be calculate for open-ended distribution, अगर हम open-ended distribution की बात करें, तो जो mean deviation है, वो calculate नहीं कर सकता, और बच्चों यह क्या करता है, इसके सबसे बड़ी जो problem है, या सबसे बड़ी जो कमी है, वो यहीं है, कि यह जो sign है, उसको ignore करता है, और sign ignore करने से बच्चों, जो actual result है, वो नहीं मिल पाता हमें, ठीक है, अब बच्चों, अगर हम बात कर जो यूज होता है, वो standard deviation है, standard deviation is the positive square root of mean of square deviation of mean, standard deviation क्या होता है, बच्चों हमेशा धृहन रखना है, यह positive square root है किसका, या square deviation है बच्चों mean का, ठीक है, the mean of these square deviation is the variance, अगर हम बच्चों square deviation का जो mean करते हैं तो वो हमारे लिए क्या हो जाता है variance हो जाता है next हम देखिंगे positive square root of variance is a standard deviation और वहीं अगर हम जो square root of variance करते है positive square root of variance ही क्या है बच्छों हमारे लिए standard deviation standard deviation is calculate on the basis of mean only अगर हम mean deviation की बात करें तो arithmetic mean और मैं हम median से दोनों से calculate कर सकते हैं पर अगर standard deviation की बात करें तो यह सिर्फ calculate होता है किस के basis पे सिर्फ arithmetic mean के basis पे calculate होगा next हम देखेंगे बच्छों the sum of deviation from value other than actual mean will not equal to zero अच्छा four method है बच्छों हमारे standard deviation को calculate करने के लिए actual method, assume mean method, direct method और बच्छों अगर हमारे पास individual series है तो direct method और step deviation method अगर हम actual mean, actual जो हमारा average method है या actual mean method है उसको छोड़ गया अगर कोई भी अगर हम दूसरे method का use करता है जैसे हमारा assume mean method या step deviation method या direct method तो बच्छों हमारे जो यहां पर deviation की जो value आएगी जो variation की value है जो हमने निकाला था modular d करके वो 0 नहीं होगी पर अगर हम actual value से निकालेंगे तो वो 0 के equal होगी next हम बात करेंगे standard deviation is not affected by the value of the constant from which deviation are calculated अब जो standard deviation होता है बच्छों वो affected नहीं होता है ठीक है जो constant value होती है उससे affected नहीं होता है next है the value of the constant does not figure in the standard deviation formula और जो बच्छों constant formula constant जो values है वो हम हमारा जो standard deviation का formula है उसमें use नहीं करते है standard deviation is independence of the origin और हमारा जो standard deviation होता है बच्छों वो क्या होता है independent होता है origin से मतलब इसमें ज़्यादा फरक नहीं होता है पर यहाँ पे ध्यान रखना standard deviation scale of origin से independent of scale से यहाँ पे नहीं होता है वो यहाँ पे dependent होता है ठीक है तो यहाँ पे क्या है independent of origin हमें देखने को मिलता है method है ठीक है first method की बात करें तो actual mean method है formula क्या है बच्चो हमारा हमने क्या खाता square root of mean deviation ठीक है यहां पर क्या है देखो यह deviation है यह mean deviation इसका क्या है square root है ठीक है और यह positive होता है हमेशा ध्यान रखना square root of mean deviation है ठीक है same है यहां पर क्या हो गया हमने बस frequency आजाएगी, यहाँ पे सिग्मा d square अपन में n है, यहाँ पे क्या आजाएगा, बस frequency आजाएगी, continue series में, अगर हम assume mean method की बात करें, तो assume mean method का हमारा formula क्या है, सिग्मा d square अपन में n, minus sigma d अपन में n का square, और बच्चो सेम है, यही का यही formula है, बस इसमें क्या आजाएगा, f आजाएगा बीच में, next हम देखेंगे, बच्चो direct method, direct method हमेशा individual series में हमारा apply होता है, ठीक है, individual series में बच्चो ungroup data भी होता है, और जो district series है, ठीक है, उस discrete series में भी यह use होता है, so sigma x square अपन में n minus sigma, जो हमारा automatic mean का square, next हम देखेंगे, बच्चो step deviation method, जिसमें की एक common number लेते हैं तो इसका formula है हमारा sigma d square अपन में n minus sigma c का square, same अगर हम देखें, बच्चो इन सब में same ही है formula, बस यहाँ पर assume mean में देखेंगे, तो यह extra आगया sigma d square अपन में n का whole square, यहाँ पर बच्चो हमारा x बार आजाएगा, यहाँ पर क्या आजाएगा, c आजाएगा, यह common number हो जाएग same है, इन सब formula में same यही है, इसमें क्या हो रहा है, जैसे यह formula है इसमें बच्चो हम क्या लगाना है, सिर्फ f लगाना है, याने हमें क्या लगाना है, frequency लगाना है, ठीक है, यह हमारा हो जाएगा, यहाँ पर f होगा, ठीक है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, f हो जाएगा, next हम देखेंगे बच्चों अगर हमारे पास question दिया हुआ है तो देख लेते हैं हमारे पास question है calculate the standard deviation from the following values ठीक है हमारे पास values दियो है बच्चों इसका हमें क्या निकालना है standard deviation निकालना है 5, 10, 25, 30 and 50 ठीक है यहां पर बच्चों हमारे पास value है 5, 10, 25, 30 and 50 हमें यह जो series है बच्चों कौन से individual series है individual series दी हुई है अब हमें क्या निकालना है मैं हमें actual mean method का use करना है चारो method हम इसी एक question के basis पे calculate करेंगे ठीक है चारो method हम इसी question के basis पे calculate करेंगे so मैं यहां पर बच्चों इसको calculate करो तो कैसे calculate करेंगे simple सा है मैं पहले सबसे पहले क्या करेंगे हमें सिग्मा एक्स निकालना है एक्स बार निकालना है ना कैसे निकालेंगे एक्स बार सिंपल सा है सिग्मा एक्स अपन में क्या करना है n करना है so कर लो तो इसको हम add करेंगे sigma x करो, sigma x करो, कितना आएगा, actual mean method में, sigma x करो, तो यहाँ पर आजाएगा, बच्चो, यहाँ पर आएगा, 120, 120 को अपॉन कर दो, बच्चो, number of observation, 1, 2, 3, 4, 5 से, किसे, 5 से, अब निकालो, इसको, कितना आजाएगा, यहाँ पर, यहाँ पर आजाएगा, 24, कितना आएगा, 24, बच्चो, d कैसे निकलेगा, d हमें निकालना है, d कैसे निकलेगा, x minus x bar कर दो, जब हम x minus x bar करेंगे, तो हमारे पास क्या आजाएगा, d आजाएगा, 5 में से 24 को माइनस करो, कितना आएगा, 19 आजाएगा, 10 में से 24 को माइनस करो, कितना आएगा, 14 आजाएगा, 25 में से 24 को मा कर दो किए नजगा यहां पर बाइन नडजगा हमारे पास 16 आजगा ना 26 सब्चार्ट में अब लोगा क्या करना है यहां पर हमें क्या करना है अगर इसमें सी माइन करेंगे तो तो था हमिशेची कि मैं ने क्या क्रैन का एक्ट well main में जो होता है जो हमारा deviations जो होती है, जो हमारे difference होता है, बच्चों वो क्या होता है, 0 के equal होता है, देख लेना करके, ठीक है, अब इसका square करना है, ठीक है, 19 का square करना, 14 का square करना, 1 का square करना, 6 का square करना, 26 का square करना, सो कर लेते हैं जब हम 19 का square करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा 361 आजाएगा 14 का square करेंगे तो 14 का square हमारा क्या है 196 है वन का स्क्वैर 1 है 6 स्क्वैर 36 है 26 का इस्क्वैर कितना होता है यह हमारे है इसक्वैर ऊब बच्यों क्या करना एड कर लो मैं जब अब करेंगे तो यहांपर ऑएगा 1270 आएगा इसको और अब क्या करना अब स्टेंड डिडिया शंगा है simple formula है, sigma d square upon m, यह हमारा formula है मैं, यह हमारा kya है formula है, तो कर दो, कितना है, 1270 upon में 5 का हमारा क्या है, standard deviation है, ठीक है, निकाल लो, इसमें से इसको divide करेंगे, 1270 में से 5 को divide करेंगे और मैं यहां पे इसका root लेंगे, तो मैं हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा, 15 point, यहाँ पर आ जाएगा 15.937 क्या आएगा, 15.937 actual mean method से, स्वरी, actual हमारा standard deviation हाँ, स्वरी, एक सेकिंड, एक सेकिंड, एक सेकिंड actual mean method से हम standard deviation को कैसे calculate करते हैं हमने देख लिया, बहुत easy है, बहुत जादा easy अब बच्छो, assume mean method से कैसे calculate करते हैं, हमारा same data है ठीक है, अब बच्छो, इसमें हमें कोई actual में arithmetic mean calculate करने की जरूत नहीं है हम इसमें से एक assume कर लेते हैं कि भई, वह ही हमारा mean है, तो मान लिया तो 5 में से 25 को minus कर दो, कितना आ गया minus 20, यहाँ पर कितना आ जाएगा minus 15 minus 15, यहाँ पर कितना आ जाएगा 0, यहाँ पर कितना आ जाएगा plus का 5, and then यहाँ पर कितना आ जाएगा plus का 25 यह हमारा आ गया बच्छो, अब क्या करना है इसका square कर दो मैं ठीक है कर लेते हैं बच्छो square तो कर लो तो इसका 400 यहाँ पे 15 का square हो जाएगा हमारा 225 then 0 का square 0 5 का square 25 और 25 का square हो जाएगा हमारा 625 इतना clear है इतना clear है easy है अब बच्छो क्या करना इनका sum करना है सिग्मा x सिग्मा d square करना है ठीक है सो मैं हमारा सिग्मा d square कितना हो जाएगा यहाँ पे यहाँ पे हो जाएगा बच्छो एक सेकेंड यहाँ पे हो जाएगा 1275 अच्छा एक चीज धिहान रखना अगर हम standard deviation निकालते हैं किसी भी method से किसी भी method से हमारे जो answer आएगा बच्छो same आएगा चाहे आप actual mean method assume mean method direct method या step deviation method कोई भी method use कर दो आपका answer एक ही आएगा changes नहीं होगा इसको भी calculate करो यहाँ पे निकालना है पहले यह होगे हमारी value 35 35 मैंसे हमें 30 को minus करना है तो हमारा यहाँ पे आप जाएगा बच्छो minus का 5 ठीक है यह क्या है minus का 5 अब बच्छो formula apply करते हैं हमारा standard deviation का formula क्या है assume mean के लिए तो हमारा assume mean का formula है मैं यहाँ पे sigma d square upon n minus sigma d upon n का whole square यह है sigma d ठीक है याद रखना है यह sigma d है अब निकाल लो मैं यहाँ पे हम निकाल लेते हैं सो हमारा sigma d square कितना है बच्छो sigma d square है हमारा 12075 upon n कितना है n कितना है n हमारा है 5 ठीक है n कितना है 5 minus sigma d square कितना है अभी निकाला 5 है, minus का 5 है, minus का 5, upon में 5, इसका whole square करना है, अब बच्छो कर लो इसको solve, कर लेते हैं, इसको solve, इसमें से इसको minus कर दिया, इसमें से इसको divide किया, sorry, इसमें से इसको divide करेंगे, और इसमें से इसको minus करेंगे, तो यहाँ 0 आजाएगा, 0 क्या ही square होगा तो इसमें से इसको minus करेंगे तो हमारी जो यहां पर value आएगी एक second, so हमारा जो answer आएगा बच्छो जो हमने पिछले उसमें करा था same वही आजाएगा, so हमारा answer क्या आजाएगा, यहां पर 15.937 आजाएगा ठीक है, यह हमारा हो गया, बच्छो, assume mean method से standard deviation का calculation, next हम देखते हैं बच्छो, direct method तो same है, direct method सबसे easiest method है, ठीक है, पर यह individual series में ही है, continuous series में ही है, क्या गरना है, easy है, हमारे पास x की value दे रखी है, अब इसको square कर लो, तो 5 का square कितना होता है, 25 होता है, 10 का square कितना होता है, 100 होता ह है, 25 का जो square है, बच्छो, वो कितना होता है, 625 होता है, then 30 का square हमारा 900 होता है, और 50 का square हमारा हो जाएगा 2500, ठीक है, यह हमारा square हो जाएगा, अब इसको add कर लो, add on करेंगे, तो हमारा यहाँ पर आजाएगा sigma x square, कितना आएगा यहाँ पर, अगर हम देखें, तो आजाएग 4150, अब क्या करना है, अब easy है, मैं, standard deviation का formula लगाते है, हमारा standard deviation का formula है, sigma x square अपन में n, minus हमारा x bar का, हमारा x bar, ठीक है, हमारा x bar का square, sorry, x bar का square, है, so हम यहाँ पर calculate कर लेता है, sigma x square कितना है, अभी निकाला है, that is, 4150, upon में n कितना है, 5 है, minus x bar, x bar कितना है, हमारा, x bar का square कितना है, अच्छा x bar तो हमें निकालागी, x bar हमारा कितना हो जाएगा, यहाँ पर, इनको add करो, इनको add करेंगे, तो यहाँ पर आजाएगा, 120, x bar ह हम निकाले लेते हैं सिग्मा एक्स आप उन में तो इन यहां पर 120 अपान में फाइफ करेंगे तो यहां पर आजाएगा ट्वेंटीफूर ठीक हैं पिसली बारे में ही कर लिया था हमने स्क्रीटुरियर कर दो इसको, जब हम इसका स्क्राइयर करेंगे तो में है कितना आ है Neighb Tour मैं हम 251 को इसका इसक्डार करेंगे स्क्राइं है और मैं मैं हमा हम इसका स्क्टार मैं इसका क Gradrocessor condition का 254 आभ मारा सक्टार करेंगे तो मैं कि और पितिन क्रीक का और तीनो ही method से हमें पता चला है कि तीनो method कोई भी method use कर लो अगर same data of observation है so हमारा standard deviation तीनो ही method में क्या होगा एक जैसा आएगा equal होगा next हम देखते हैं बच्चो इसी में अगर हम बात करें step deviation method step deviation method में बच्चो एक common हमने number लेना है common factor लेना है यहां पर बच्चो जो common factor है उसको हम x से divide करते जाएंगे ठीक है हमारा जो x dash आया है वो कैसा है x divided by यहां पर common factor और हमारा common factor क्या है c है तो बच्चो 5 को 5 से divide कर दो तो कितना आएगा 1 आजाएगा 10 को 5 से डिवाइड कर दो तो कितना आएगा 2 आजाएगा 25 को 5 से डिवाइड करो 5 आएगा 30 को 5 से डिवाइड करो then यहाँ पर आजाएगा मैं हमारा 6 50 को 5 से डिवाइड करो तो कितना आजाएगा 10 आजाएगा इनको add करेंगे तो कितना आएगा 24 आएगा येस यह हमारा जो average निकला था arithmetic mean निकला था उसके equal होगा common factor से हम इसको divide करते हैं अब क्या करेंगे d dash calculate करेंगे याने deviation dash calculate करेंगे कैसे करेंगे x minus x जो हमारा x dash निकला है उसको हम यहाँ पर क्या करेंगे से minus करेंगे ge s 2002 क हम इसको करेंगे सो हमारा यहां पर क्या आएगा sorry x bar आएगा ना हमारा x bar हम आएगा यहां पर सो रिए x bar हम यहां पर calculate करेंगे हम बच्छो 24 को divide करेंगे हम यहां पर किस से 5 से ठाट है 24 को 5 से divide करेंगे 5 number अबंजर्वेशन है सो मैं हमarin इस पर क्या आएगा 4.8 आएगा अब क्या करना है सिंपल सी बात है 4.8 में से यह जो एक्स बार की जो वैल्यू है वो हम माइनस करते जाएंगे ठीक है माइनस क्या करेंगे करते जाएंगे सो 1 में से 4.8 को माइनस करो कितना आएगा माइनस 3.8 आएगा 2 में से 4.8 को माइनस करेंगे तो मैं यहां पर क्या आएगा माइनस 2.8 आएगा 5 में से 4.8 को माइनस करेंगे सो मैं यहां पर क्या आएगा 0.2 आजाएगा यहां पर क्या आएगा यहां पर 1.2 आजाएगा यहां प हमारा D dash आगया, अब क्या करना है, D dash का square करना है, इनका square करो, 3.8 का जब हम square करेंगे, तो यहां पर क्या आएगा, 14.44, 28, 2.8 का square करेंगे, तो यहां पर आजाएगा, बच्छो, 7.84, 0.2 का हम square करेंगे, तो यहां पर कितना आएगा, 0.04, 1.2 का square करेंगे, तो यहां आएगा, 1.44 5.2 का square करेंगी तो यहाँ पर आएगा 27.04 यह हमारा बच्चो आ गया D square, अब क्या करना है, इनका sum करना है, sum D square ठीक है, summation of D square, करेंगे तो हमारा यहाँ पर क्या आएगा, 50.80 ठीक है, 50.80 और यहाँ पर हमारा आई गया था हमारा sigma D dash ठीक है, अब क्या करना है, formula लगाना है, तो लगा लेते हैं, हमारा standard deviation का formula है बच्चो sigma D square upon my end minus C का whole square ठीक है, कर लेते हैं, solve सो हमारा sigma D square कितना है, that is 50.80 upon my end कितना है, 5 है minus 5 का whole square, करेंगे इसको solve, जब हम इसको solve करेंगे तो हमारा answer क्या आएगा, मैं हम यहाँ पे हमारा answer आजाएगा, बच्चो यहाँ पे आएगा हमारा 10 point एक second, इसको यहाँ से इससे divide करेंगे, तो यहाँ आएगा 10.16 multiply, यहाँ पे आजाएगा, बच्चो हमारे पास एक मिनट एक सेकंड, एक सेकंड क्या इसका square हम नहीं करेंगे, क्या एक बार थोड़ा सा formula देख लेते हैं तो इसका ठीक है, नहीं, यहाँ पे square नहीं होगा ठीक है, यह square नहीं होगा तो यहाँ पे 5 आजाएगा और जब हम इसको solve करेंगे तो हमारे यहाँ पे answer क्या आएगा same answer आजाएगा बच्चो यहाँ पे एक सेकंड, इसको करके देख लेते है थोड़ा सा, मुझे इसमें थोड़ा सा doubt हो रहा है इस question में इसको कर लेते हैं 10.16 multiply 25 ठीक है 254 आगया 254 को हाँ, यहाँ पे 25 आजाएगा बिल्कुल square होगा यह बिल्कुल square होगा इसको यहाँ पे लिख देते हूँ ठीक है, यहाँ पे 25 आएगा अब इसको solve करेंगे मन्दब इसका जब हम root निकालेंगे तो आजाएगा 15.937 यह इसका क्या हुआ बच्चो, square आ चुका है अब बच्चो, हमने यहाँ पे step deviation method, arithmetic mean, actual method sorry, actual mean method, assume mean method step deviation method और direct method से कैसे calculation होती है individual series की standard deviation की यह हमने calculate कर लिया I hope so, बच्चो, कि आपको भी समझ में आया होगा ठीक है, और यह numerical question है जब तक आप खुद बच्चो, pen copy लेके नहीं बैटोगे इसको solve नहीं करोगे तब तक यह समझ में नहीं आए next, अगर हम continue series की बात करते हैं बच्चो so हमारा, यहाँ पे continue series को हमने यहाँ पे solve करा है so continue series में हमारे पास class interval दे रखा है, ठीक है formula वैसे भी already बता दी है number of companies, याने f हमारे पास दिया हुआ है, frequency दिया हुई है हमें middle values निकालना है, mid point निकालना है तो इन दोनों को add करो, divide कर दो 2 से so हमारे पास mid point आजाएगा fm क्या करा हमने, इन दोनों को आपस में multiply किया, जब इन दोनों को आपस में क्या करो, multiply करो तो आपका fm आ जाएगा अब क्या निकालना है, d निकालना है d कैसे निकलेगा, simple सी बात है हमने क्या कहा था, सबसे पहले हमें क्या निकालना है, arithmetic mean निकालना है arithmetic mean याने 16, 20 को हम divide करेंगे 40 से, तो क्या आजाएगा, हमारे पास arithmetic mean आ जाएगा, और इस arithmetic mean से हम क्या करेंगे यहाँ पर x minus x bar करना है जो x की value होईगे, हमारे x की value है ठीक है, इसमें से इसको minus कर दो, तो यहाँ पर बच्चों क्या आ जाएगा आपके पास d की value आ जाएगा, जब d की value आ जाएगी, तो हम क्या करेंगे, अरब यह f है, इसको d से multiply कर देंगे जब multiply करेंगे, तो हमारे पास fd आ जाएगा, then क्या है फिर इस f को क्या करेंगे, मैम, हम यहाँ पर यहाँ पर, sorry, इस f को हमने d से multiply किया एक मिनट पहले हमें f को d से multiply करना है यह जो हमारा F एसे multiply करना है, then इसी F को हम क्या करेंगे, F हमारे, sorry, हां हम, sorry, यह जो FD है बच्चों, उसका क्या करना है, हमें square करना है, इनका square करना है, जब हम square करेंगे, तो हमारे पास क्या जाएगी, यहाँ पर इनका values और जाएगी, F D square की value आ जाएगी फिर हम इसका क्या करेंगे बच्चो इसको हम sum कर लेंगे जब हम sum करेंगे सो हमारे पास sigma F D square आ जाएगा हमारे पास 11,719 आ जाएगा अब बच्चो जब हम देखो यहां पर अब जब हम इसको solve करेंगे तो हमारा formula क्या होगा यह actual mean method से assume mean method में हमारा formula वही है बस हमें क्या करना है हमें वहां पर F निकालना है सिग्मा F square N square upon N ठीक है तो हमारा यहां पर बच्चो सिग्मा F D square किना निकला 11,719 निकला है उसको हम divide कर देंगे 40 से तो हमारी value यहां पर आ जाएगी बच्चो कितनी standard deviation की value आ जाएगी बच्चो 17,168 यह हमने बच्चो actual mean method से निकाला है आप assume mean method step deviation method से निकाल सकते हो same data का तो आपके answer भी same ही आएंगे कोई changes नहीं होगा अगर हम बच्चो बात करें standard deviation की जो सबसे जादा most widely used measure है बच्चो dispersion का और बच्चो यह सारी जो value है उस पर based करता है next हम देखेंगे बच्चो change in a even one value effect the value of standard deviation अगर बच्चो बीच की किसी बे value में observation की जो value दिये उसमें किसी में भी change होता है बच्चो standard deviation भी हमारा क्या होगा change हो जाएगा it is independent of a origin but not a scale यह बच्चो origin से independent होता है पर यह scale से independent नहीं होता है next हम देखेंगे it is also useful in a certain advanced statistical problem जो भी advanced statistical problems है बच्चो उनके लिए क्या है बच्चो यह useful है अब बच्चो अगर हम बात करें so standard deviation इसको अटाती हूँ standard deviation दर relative मेजर स्वरी एक सेकेंद एक सेकनर एक सेर traitor dairy division का relative मेजर यह अब तक हमPhone मेजर देखा था अब हम देखेंगे बच्चो रिलेटिव मेजर स्टेंडर डिवेशन कल जो रिलेटिव मेजर रा मेजदा यह उसको coefficient आफ varyasi Thrones जान रखना हमने range निकाला coefficient of range था QD निकाला coefficient of QD था हमने MD निकाला थो coefficient of MD था पर अगर हम standard deviation का coefficient निकालेंगे तो वो coefficient of variance होगा तो कैसे निकालते हैं standard deviation upon my arithmetic mean multiply 100 इसको बचो हम ऐसे भी लिख सकते हैं यह हमारा standard deviation है हमारा arithmetic mean है और इसको हम multiply कर देंगे hundreds है यह हमेशा बच्छो percent के form में आएगा ठीक है किसके it is usually expressed in a percentage term and it is a most commonly used relative measure of a dispersant जब सबसे जादा use जो dispersant होता है वो standard deviation होगा तो सबसे जादा use होने वाला coefficient भी कौन सा है बच्छो coefficient of variance होगा और यह हमेशा याद रखना यह हमेशा किसके परसंटेज के फॉर्म में होगा याद रखना देखो coefficient of standard deviation भी है coefficient of standard deviation कैसे निकालते है वो निकालते हैं बच्छो standard deviation upon में automatic mean हम multiply नहीं करेंगे coefficient of standard deviation में हम multiply नहीं करेंगे पर coefficient of variance जब निकलता है उसको multiply किया जाता है नेक्स हम बच्छो बात करते हैं देखो यह जो four measurement हमने लिए थे जो method हमने लिए थे वो numerical basis पे थे पर बच्छो एक method ऐसा है जो कि हमें यहां पर diagram के method से हमें बताता है कि जो values है उसमें कितना difference है तो यह है बच्छो लॉरेंस कर लॉरेंच कर इस अग्राफिकल representation of the distribution of income and wealth within the population लॉरेंच कर प्या बताता है एक graphical representation दीता है बच्छो किसमें जो income और wealth का distribution हुआ है बच्छो population में उस distribution में कितना हमें difference देखने को मिलता है कितना हमें यहां पर बच्छो डिस परजन देखने को मिलता है इसके बारे में अगर हम बात करें जोग्राफिकल स्वरी ग्राफिकल मेजर कॉल्ड लॉरेंच कर इस अवेलेबल फॉर estimating inequality of distribution और बच्छो यह क्या estimate करता है यह estimate करता है जो distribution हुआ है वो कितना in equal हुआ है याने कितनी in equally distribution हुआ है नेक्स हम देखेंगे it is especially useful in comparison of variability of two or more distribution by the drawing two or more लॉरेंच कर अब बच्छो same axis पे अगर हम देखें two or more अगर हमें observation दिया हुआ है distribution दिया हुआ है उनके बीच में कितनी variability है यह चेक करने के लिए हम क्या करते हैं बच्छो यहां पर यूज करते हैं बच्छो क्या यहां पर लॉरेंच कर्व का यूज करते हैं नेक्स हम देखेंगे बच्छो किस तरह से हम इसको calculate कर सकते हैं या फिर लॉरेंच कर्व को कैसे concentrate हम यहां पर construction कर सकते हैं तो अगर हम देखें तो हमारे steps कौन-कौन से सबसे पहले तो हमें mid value अगर हमें question दिया हुआ है सबसे पहले हमें mid value को calculate करना है next हमें क्या करना है calculate the estimate total income of employee in each class by multiplying the mid point of the class by the frequency of a class जो class की frequency दी हुई है उसको हमें mid point से calculate करना है then हमें calculate करना है express frequency in each class is percentage of the total frequency अब बच्चों जो ये frequency होगी उनका मतलब जो individual frequency होगी उसका total frequency सा हमें percentage लेना है ठीक है next हम देखेंगे बच्चों express total income of each class as a percent of a grand total of income उसके बाद में हमें income का total करना है अब जो income का total होगा उसमें जो individual income होगी उनका हमें percentage करना है frequency का percentage किया ऐसे income का भी percentage होगा next है prepare less than community हमें फिर CF calculate करना है cumulative frequency और हमें देखो हमें less than cumulative frequency और बच्चों cumulative income calculate करना है यानि जो frequency उनको add करते होगी चलना है और income का जो percent है उसको भी add करते होगी चलना है the cumulative frequency of employee फिर हमें क्या निकालना है, employees का cumulative frequency निकालनी है, then हम क्या करेंगे, cumulative income going to this person, उसके बाद में हमें पता चलेगा, cumulative income कितनी है, employees की, draw a line joining coordinate, अब बच्छो हमें line को यहाँ पे, join line को हमें क्या करना है, यहाँ पे draw करना है, और यह जो equal distribution, ठीक है, this is called line of equal distribution, और जब हम इस coordinate करते line को यहाँ पे draw करेंगे, so मैं हमारा यह क्या है, line of equal distribution होगा, ठीक है बच्छो और उसके बाद में हमें क्या करना है, हमें cumulative percentage को plot करना है, अब बच्छो कैसे करेंगे, देखो हमारे पास एक lorange curve है, यह हमारे पास क्या हो गया, बच्छो यह हमने जो, यह हमारा lorange curve है, हमने i.e., h.e. डिस्टिबिशन हुआ है, यह o बहुत जादा dispersion है और यहां पर फिर क्या है gap कम है तो मैं जितना जादा देखो equally distribution से line of equally distribution से लॉरेंच कर्व जितना दूर होगा उतना जादा dispersion या variation होगा data में तो बचो यह हमने देखा लॉरेंच कर्व के बारे में सो बचो आज के session में हमने major of dispersion पढ़ा उसके related numerical questions देगे आज हमने जादा deeply नहीं पढ़ा बचो पर अगर आपको जादा deeply वीडियो चाहिए हर concept के अगर आपको numerical question चाहिए सो बचो numerical question मैंने already वीडियो में करा रखे हैं सारी वीडियो बचो प्ले लिस्ट में है और प्ले लिस्ट का लिंक आपको वीडियो के description में दिया होए I hope so बचो कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा thank you